देश में एक तरफ जहां बेटियों को बचाने और पढ़ाने पर जोर दिया जा रहा है, कई जागरूकता अभियान चलाए जा रहे हैं, लेकिन इन अभियानों पर पलीता उस समय लगा जब सीएम सिटी में दिल दहला देने वाली घटना सामने आई। आरोपों की माने तो मात्र दो वर्ष की मासूम बच्ची के साथ उसके सौतेले पिता द्वारा जो व्यवहार किया जाता था वह न केवल शर्मनाक है बल्कि दिल दहला देने वाला है। जानकारी के मुताबिक बच्ची को नुकीली चीजें चुभाई जाती थी। इतना ही नहीं, बच्ची को जलती हुई बीड़ियों से भी दागा जाता था। बच्ची के रोने की आवाज सुनकर पड़ोसियों ने इसकी शिकायत पुलिस को की। पुलिस ने यह जानकारी बाल कल्याण समिति को दी। समिति द्वारा मौके पर पहुंचकर बच्ची को अपने कब्जे में ले लिया और उसे मेडिकल के लिए भेज दिया और आरोपी को गिरफ्तार कर लिया है। आगामी कार्रवाई सीडब्ल्यूसी के द्वारा और पुलिस द्वारा अमल में लाई जा रही है। करनाल से तरुण मदान की रिपोर्ट।
दोस्तों, मैं हूं तरुण मदान और आप इस समय देख रहे हैं Samachar Express. मैं आपको बता दूं कि इस समय मैं मौजूद हूं करनाल के सीडब्ल्यूसी के कार्यालय में, चाइल्ड वेलफेयर कमेटी के कार्यालय में। करनाल के सीएम सिटी में एक दिल दहला दहला देने वाली घटना सामने आई है, जिससे जिसका ब्यौरा लेने के लिए और वह असली में हालात क्या हैं, असली में वाकया क्या है, यह जानकारी देने के लिए मेरे साथ मौजूद है सीडब्ल्यूसी के चेयरमैन उमेश चान्ना जी। मैं आपको बता दूं कि सीडब्ल्यूसी जो कि है बच्चों, छोटे बच्चों, जो भी बच्चे किसी भी तरह से उत्पीड़ित हो रहे हैं या प्रताड़ित हो रहे हैं या ऐसे कामों में लिप्त हैं कि जो कि उनको नहीं करना चाहिए, उन बच्चों को रेस्क्यू करके उनके घरों तक पहुंचाने का काम करती है। और जो बच्चे अपने घरों तक पहुंचने में सक्षम नहीं हैं या जिन्हें आर्थिक मदद की ज़रूरत है, उनके द्वारा C W C C W C के द्वारा उन सभी बच्चों को हर तरह की सुरक्षा और हर तरह की सहायता मुहैया कराई जाती है। लेकिन जिस घटना का जिक्र मैं आपसे करने वाला हूँ वो दिल दहला देने, वो मानवता को झंझोर देने वाली है। जिस तरह से देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और जिस तरह से हमारी सरकारें, राज्य सरकारें और प्रशासन, सरकार प्रशासन और अब इसके अलावा केंद्र की सरकारें बच्चियों को बचाने का काम कर रही हैं, वो उनका ये कहना है कि बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ, लेकिन जिस तरह से जो वाकया करनाल में सामने आया है कल, वो वाकई दिल दहला देने वाला है। सर, क्या वाकया है हमें सर?
कल तकरीबन चार बजे के करीब चाइल्ड लाइन ये मामला हमारे सामने लेकर आई। उस बच्ची को जो उनके पड़ोसी थे उन्होंने बताया कि रात को भी इस बच्ची को पीटा जाता है, इसीलिए हमने चाइल्ड लाइन में शिकायत की। चाइल्ड लाइन ने तुरंत प्रभाव से बच्ची को रेस्क्यू करके हमारे तक पहुंचाया। हमने तुरंत प्रभाव से उस बच्ची का मेडिकल करवाने के निर्देश दे दिए हैं और यदि मेडिकल में ऐसा कुछ आता है तो हम तुरंत उसके खिलाफ कार्रवाई करेंगे।
सर, बच्ची की आयु कितनी है?
बच्ची की आयु महज दो से तीन साल है जी।
ये सर इन्होंने बताया कि एक छोटी बच्ची, मात्र दो साल की बच्ची को उसके पिता के द्वारा, जिसको सौतेला, जो उसके सौतेले पिता हैं, सौतेले पिता के द्वारा उस बच्ची को मारा पीटा जाता था पड़ोसियों द्वारा। उसकी चीख पुकार सुनने के बाद चाइल्ड लाइन को कंप्लेंट की जाती है। चाइल्ड लाइन बच्ची को रेस्क्यू करके सीडब्ल्यूसी के सामने पेश करती है। सीडब्ल्यूसी ने बच्ची का मेडिकल करवाने का निश्चय भेज दिया है। हालांकि अब डॉक्टरों ने उसकी स्थिति को देखते हुए बच्ची को एडमिट कर लिया है और आज एक मेडिकल बोर्ड बैठेगा जो कि बच्ची की स्थिति का पूरा जायजा लेगा और बच्ची का क्या स्टेटस है और बच्ची की मानसिक स्थिति क्या है और बच्ची की शारीरिक स्थिति क्या है, सारे बातों का अवलोकन करके सीडब्ल्यूसी को बताया जाएगा। सर, ऐसे माता पिता जो कि दो साल की मासूम बच्ची जो कि बता भी नहीं पाती, बोल भी नहीं पाती, बताया ये भी जा रहा है कि उस बच्ची को बीड़ी से दागा जाता था, उस बच्ची को नुकीले कीले चुभाई जाती थी, इन बातों में कितनी सत्यता है?
अभी देखिए, हमने ये सब इन्वेस्टिगेशंस के विषय हैं, हमने बात की है आईओ से भी, उसने कहा है कि जी मैंने जो पड़ोसी हैं उनके बातों के आधार पर पर्चा तो दर्ज कर लिया है, लेकिन अभी एक बार मेडिकल बोर्ड से पुष्टि होने के बाद ही ये सब बातें सामने आएंगी और जो भी बातें सामने आएंगी उसी के अनुसार कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जाएगी।
सर, ये कहाँ का मामला है?
ये सदर बाज़ार का मामला है जी।
उमेश सर, इस बात के लिए कि यहाँ बच्ची को दागा जाता है, बच्ची को नुकीले पदार्थ चुभाए जाते हैं, बच्ची को प्रताड़ित किया जाता है, आपने जो उसके माता-पिता जिन्होंने किया बच्ची के साथ ऐसा बिहेवियर किया है, ऐसा बिहेवियर जो करते रहे हैं, उनके प्रति कोई एक्शन लिया या अभी वो कस्टडी में हैं या फिलहाल अभी उनके खिलाफ कंप्लेंट दर्ज हुई है?
कंप्लेंट दर्ज हो गई है, वो लोग कस्टडी में हैं ऐसा मुझे आईओ ने बताया था। और जो भी मामला मेडिकल बोर्ड से आएगा हम लोग उसी के अनुसार ही कार्रवाई करेंगे। और बेसिकली हमारा काम जो है, सीडब्ल्यूसी चाइल्ड वेलफेयर कमेटी का काम जो है वो बच्चों को रिहेबिलिटेशन मुहैया करवाना है, पुनर्वास उनका करना है। अगर कोई ऐसा बच्चा उत्पीड़न में है तो हम लोग उसको अपनी कस्टडी में लेंगे, तुरंत अपनी कस्टडी में लेंगे और उसके बाद उस बच्चे का पूरा इलाज कराया जाएगा, उसको पढ़ने लिखने की सुविधा हमारे पास रह के ही उपलब्ध कराई जाएगी।
सर, अगर जैसे अब बच्ची जो पड़ोसियों ने आरोप लगाए, जिस आधार पर चाइल्ड लाइन में बच्ची को रेस्क्यू किया, आपने बच्ची के बच्ची को मेडिकल के लिए भेज दिया, अगर बच्ची के साथ क्रूरता और उत्पीड़न का की बातें सामने आ जाती हैं और सर यह सच साबित होता है, तो उनके माता-पिता जिन्होंने ऐसी बेहुदा हरकतें की हैं उनके खिलाफ क्या एक्शन और क्या कार्रवाई का प्रावधान है?
देखिए, इसमें सेक्शन 75 जेजे एक्ट जो 2015 का है, उसमें बड़ा बच्चों के लिए जो भी क्रूअल क्रुएल्टी करता है, जो भी बच्चों का उत्पीड़न करता है, जो भी बच्चों को गाली देता है, यहाँ तक कि बच्चों को आंख तरेड़ कर देखता है और बच्चे का मानसिक या शारीरिक रूप से उत्पीड़न होता है तो वो सेक्शन 75 में उसके खिलाफ कार्रवाई होती है।
सर, अगर बात की जाए पेरेंट्स जो हैं अभी वो कस्टडी में आ चुके हैं, पुलिस पूछताछ के दौरान उन्होंने कुछ बात कबूली, ऐसा कुछ माँ या आईओ ने आपको बताया हो या पुलिस अधिकारियों से आपकी बात हुई हो कि इस दौरान जो भी पूछताछ हुई, जैसे उनको कल ही अरेस्ट कर लिया गया था, इसके बाद अब तक उन्होंने कुछ पूछताछ में कुछ कबूला हो या कुछ ऐसा कुछ बताया हो?
नहीं, ऐसी बात कोई मेरे सामने नहीं आई है जी।
देखिए, ये थे मेरे साथ सीडब्ल्यूसी के चेयरमैन उमेश चानना जी, जिन्होंने स्पष्ट तौर पर बता दिया कि सीडब्ल्यूसी का क्या काम है। इनका काम है बच्चे को रिहेबिलिटेशन के लिए लेके जाना, बच्चों का पुनर्वास करना। जिस तरह से दो साल की बच्ची के साथ ऐसी वहशियाना हरकत की गई है, ऐसी हरकत की गई है कि बच्ची को, जहाँ तक हमें पता लगा है कि बच्ची को बीड़ियों से दागा जाता था, बच्ची को नुकीले पदार्थ, नुकीली चीज़ों से चुभोया जाता था। जब उसकी चीख पुकार सुनकर पड़ोसियों ने सीडब्ल्यूसी से पहले चाइल्ड हेल्पलाइन को फ़ोन किया, हेल्पलाइन ने वहां पहुंचकर बच्ची को रेस्क्यू करके सीडब्ल्यूसी के सामने पेश किया और आगामी कार्रवाई अब सीडब्ल्यूसी कर रही है। हालांकि जिनके साथ, जिन्होंने बच्ची के साथ यह बर्ताव किया है वह अभी पुलिस हिरासत में है और उनसे पूछताछ जारी है। और बच्ची का मेडिकल है, बच्ची मेडि-, बच्ची को मेडिकल के लिए भेजा गया है। बच्ची फिलहाल हॉस्पिटल सर डॉक्टरों के डॉक्टरों के ऑब्जर्वेशन में है। डॉक्टर का बोर्ड बैठेगा, उसके बाद जो भी स्थिति होगी उसके अवलोकन के आधार पर आगामी कार्रवाई ली जाएगी। लेकिन यह बात स्पष्ट है कि अगर बच्ची के साथ यह इस तरह की बात सच साबित हो जाती है तो उन माता-पिता को पुलिस की हिरासत में जाने से कोई नहीं बचा सकता। मैं Samachar Express के माध्यम से एक बार फिर से आपको संदेश यह देना चाहता हूँ कि बच्चों के साथ किसी भी तरह के भेदभाव को, किसी भी तरह के उत्पीड़न को, इवन कि बच्चों को गाली देना या उन्हें आंख त्रेड़ कर भी देखना, यह क्रूरता में आता है। और इसके लिए विशेष तौर पर जेजे एक्ट के तहत कई नियम बनाए गए हैं। और अगर मैं इस फिर दोबारा बता दूं कि अगर इस बच्चे के साथ क्रूरता का यह मामला सच साबित हो जाता है, उन बच्चों तो उन जो जिन्होंने यह किया है, जिन्होंने यह किया है कि वह दोनों भी सेक्शन 75 के अंदर अंतर्गत पुलिस हिरासत में जाएंगे। मैम, सीएम सिटी में दो साल की बच्ची के साथ क्रूरता होती है, इससे पहले आपका विभाग, चाइल्ड हेल्पलाइन, राज्य सरकारें, केंद्र सरकारें और जिला प्रशासन अपने स्तर पर बच्चियों के साथ, इवन कि किसी भी बच-, जो बच्चे, छोटे बच्चे हैं या बड़े बच्चे हैं, उनके साथ क्रूरता को एक अपराध माना जाता है। लेकिन एक दो साल की मासूम बच्ची के साथ ऐसा दर्दनाक वाकया होता है, उसे मारा जाता है, पीटा जाता है, उसकी चीख पुकार तब पड़ोसी सुनते हैं, उसके बाद कंप्लेंट करते हैं, उसके बाद आप लोग एक्शन में आते हैं। अब आपके पास बच्ची आ गई है, ऐसे अपराध ना हो, इसके लिए आप समाज से क्या अपील करना चाहेंगे?
देखिए कि कल जब बच्ची हमारे पास आई थी, उसको हमने देखा, उसका हाथ जला हुआ था, उसका शरीर के पीछे का हिस्सा जला हुआ था और मुझे ये बताते हुए भी शर्म सी महसूस हो रही है कि बच्चे के आगे के हिस्से में भी उसके निशान हैं। वो तो मेडिकल होगा तो पता चलेगा, लेकिन बड़ा दुख की बात है कि लोगों को इतनी जागरूकता आनी चाहिए। सबसे ज़्यादा हम उन शुक्रगुजार हैं उनके पड़ोसियों का कि जिन्होंने हमें ये बताया।
मैम, अभी आपने जिक्र किया कि बच्ची के शरीर पर निशान थे, वो क्या चोट के निशान थे, जले हुए निशान थे, किस तरह के निशान थे?
देखिए, निशान थे, बच्ची का जो हाथ पे था वो जला हुआ था। उसकी माँ से मैंने पूछा, बोली चाय से जल गया। तो मैंने कहा कि वो स्लैब पे थोड़ी चढ़ गई बच्ची, एकदम गर्म चाय में कि नहीं, कप में रखी हुई थी। कप में चाय जब तक आएगी, आज का ठंडा मौसम है तो चाय एकदम गर्म नहीं होती। इससे संदेह होता है कि उसके पापा ने ही उस लड़की को जलाया था, बच्चे को। और उसके पीछे बटक्स वगैरह मैंने सारे चेक किए थे, उसमें निशान है। बाकी आज मेडिकल रिपोर्ट आ जाएगी, उसके बाद ही पता चलेगा। लेकिन उनके जो पड़ोसी हैं उनके हम धन्यवादी हैं कि उन्होंने हमें बताया। उन्होंने तो यहाँ तक कहा कि एक रात को उसके फादर उसका गला भी दबा रहे थे। तो जब वो बच्ची रोई है तो पड़ोस के माताजी उठ के गए हैं, वो डेढ़ घंटा वहाँ बैठे।
मैम, आपका नाम क्या है?
निरुपमा, सी डब्ल्यू सी मेंबर।
यदि ये ये हमारे साथ थे सी डब्ल्यू सी की मेंबर निरूपमा मैम। अब मैं आपको बता दूं, इन्होंने अपने बातों से क्या बताया, इन्होंने यह बताया कि जब इन्होंने बच्ची को देखा तो बच्ची के हाथ जले हुए थे, बच्ची का बच्ची की बैक जली हुई थी, बच्ची की बैक पर निशान थे, बच्ची की इवन फ्रंट पर भी निशान थे, जिससे साबित हो रहा था कि बच्ची को जलाया जा रहा था। इवन की पड़ोसियों ने यह तक बताया कि एक बार एक बार तो उन्होंने ऐसा दृश्य भी देखा था कि जब उस बच्ची का गला दबाने का प्रयास किया गया था, लेकिन जिस तरह के निशान बच्ची के शरीर पर मिले हैं उससे यह साबित होता है कि उस बच्ची के साथ क्रूरता हुई है। लेकिन बच्ची की माँ ने यह कहा कि बच्ची पर चाय गिरी है, लेकिन उसके उसके इस प्रश्न के जवाब में इन्होंने यह पूछा कि बच्ची के शरीर पर चाय कैसे गिर सकती है, बच्ची तो छोटी है, वो स्लैब पर नहीं चढ़ सकती। लेकिन जिस तरह के निशान बच्ची के शरीर पर मिले हैं उससे साफ जाहिर होता है कि बच्ची के साथ क्रूरता हुई है, जो कि बेहद ही शर्मनाक बात है। सीएम सिटी के अंदर ऐसी ऐसी घटनाएं होना बेहद शर्मनाक बात है, जहां का मुख्यमंत्री स्वयं संज्ञान लेते हैं और वो खुद भी बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का नारा देते हैं। हम इनसे एक बार बात करते हैं। मैम, एक आखिरी सवाल, ऐसे माता पिता अगर जैसे अगर इस बच्चे के साथ जो भी हुआ अगर वो सच साबित हो जाता है तो ऐसे माता पिता को कितनी क्या उनके खिलाफ कितनी कड़ी कार्रवाई होनी चाहिए?
कानून के मुताबिक उनको उचित दंड दिया जाएगा ताकि समाज में रहने वाले और लोगों को भी सबक मिले कि बच्चों के संग ऐसा नहीं होना चाहिए।
मैम, एक परसेंट अगर सच साबित हो जाता है, पेरेंट्स अरेस्ट हो गए, तो उसके बाद बच्ची की कस्टडी आपके पास रहेगी?
हाँ, बच्ची हमारे पास रहेगी, हमारी संस्था में रहेगी।
देखिए, इनका ये कहना है कि जिन लोगों ने जो बच्ची के पेरेंट्स है अगर उन्होंने ये क्रूरता की और ये बात साबित हो जाती है तो वो उनको हिरासत में जाने से कोई नहीं रोक सकता। अगर वो हिरासत में चले जाते हैं तो बच्ची के पुनर्वास की सारी की सारी जिम्मेदारी सी डब्ल्यू सी की रहेगी, क्योंकि इनका एकमात्र उद्देश्य है बच्चों को उत्पीड़न से बचाना। और मैं एक बार फिर से कहूँगा कि जो भी करनाल में यह घटना हुई है, यह बेहद शर्मनाक घटना है। ऐसी घटनाओं की पुनरावृत्ति ना हो, इसलिए ऐसे दोषियों को कड़ी से कड़ी सजा मिलनी चाहिए। मैं Tarun Madan, senior camera person Sunny Chaudhary, Samachar Express के लिए धन्यवाद।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।